Very very good evening to all of you. तो आज से आपके साथ business law का सफर शुरू होता है। उम्मीद है कि आप इस सब्जेक्ट को लेकर के बहुत एक्साइटेड होंगे क्योंकि आप इस सब्जेक्ट को फर्स्ट टाइम पढ़ने जा रहे हैं। लेकिन इस सब्जेक्ट को मैं स्टार्ट करूं, जैसा कि आप अपने सामने फर्स्ट चैप्टर देख भी रहे हैं कि हम आज ऑफर स्टार्ट करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले आपको business law, आपको लॉ के बारे में कुछ बातें समझनी होंगी। देखिएगा, किसी भी चीज की डेफिनेशन जनरली अब तक ऐसा होता आया है कि आपने एक बार समझ लिया और डेफिनेशन आपने अपने, अपने अकॉर्डिंग लिख दिया, आपने उसको बना करके उसको अपने तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया। किसी भी चीज के मायने आप जो समझते हैं कहीं ना कहीं आपने उसके आसपास चीजें लिखी हैं। लेकिन लॉ में ऐसा नहीं होता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में चीजें जिस तरीके से हैं उसको उसी तरीके से ही लेना होगा, उससे ज्यादा और उससे कम अगर आप सोच रहे हैं तो उसका आपके सब्जेक्ट से कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं होगा। एग्जाम्पल मैं समझाता हूं ऐसा क्यों। आप सोचेंगे, अब आपके मन में विचार आ रहे होंगे कि सर क्या मतलब, क्या हम रट्टा मारेंगे लोग का? बिल्कुल जी, जैसा लिखा है आपको वैसा ही इसको रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। अब आपको सर हम रट्टा क्यों मारेंगे? तो डियर, बात रट्टा मारने की नहीं है, इसके पीछे भी एक लॉजिक है, इसके पीछे भी एक कारण है। क्या कारण है, उस लॉजिक को समझते हैं पहले हम। देखिएगा, मान लीजिए एक एग्जांपल ले रहा हूं मैं, मैं ऐसा नहीं कर रहा कि ऐसा लॉ में कहीं लिखा हुआ है, एग्जाम्पल को समझाने के लिए मैं ऐसा एग्जाम्पल ले रहा हूं। मान लीजिए गुड पर्सन के बारे में मैंने आपसे पूछा कि क्या आप एक गुड पर्सन हैं, क्या आप एक अच्छे व्यक्ति हैं? तो आपके मन में सवाल आया कि यार मैंने तो अपनी जिंदगी में कभी किसी से बेईमानी भी नहीं की है और मैं सच भी बोलता हूं, तो हाँ मैं एक गुड पर्सन हूं। तो आप अपने अकॉर्डिंग मुझे रिप्लाई करते हैं कि जी मैं एक गुड पर्सन हूं, क्योंकि गुड पर्सन की डेफिनेशन भी किसने बनाई, आपने खुद ही बनाई है। क्लियर है? उसके अकॉर्डिंग आपने अपने आप को यह ठहरा दिया कि आप एक गुड पर्सन है। मान लो, मान लो ऐसा लिखा नहीं है, बट मान लो कॉन्स्टिट्यूशन में यह लिखा हुआ है कि वो पर्सन जो किसी भी लिविंग थिंग को मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से हर्ट नहीं करते हैं, वो पर्सन जो है एक गुड पर्सन की कैटेगरी में आते हैं। मतलब मेंटली और फिजिकली हर्ट नहीं करेंगे अगर आप लिविंग थिंग को, तो आप एक गुड पर्सन होंगे, ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन कह रहा है। मान लीजिए तो आप ईमानदार भी हैं और आपने कभी झूठ भी नहीं बोला, लेकिन आप नॉन वेज जो है वो खाते हैं, तो अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है ना, you are not a good person. मेरी बात समझे या नहीं समझे? इस तरीके से तो हर एक मुजरिम जो है जाकर के बहस करेगा। मेरी बात समझे नहीं समझे? अगर लॉ के अकॉर्डिंग अगर नहीं चलेगा तो हर किसी की तो अपनी एक दलील होगी, वो अपने अकॉर्डिंग चलेगा। तो जो लॉ है उसी के अकॉर्डिंग ही काम होता है। इसलिए आपके जो लॉ की डेफिनेशन है, आप ये मत सोचिए कि इस बुक में क्या है उस बुक में क्या है, इजी लैंग्वेज कहाँ है, टफ लैंग्वेज कहाँ है, बच्चे हर जगह सेम ही मिलेगा आपको। क्लियर है जी? इस बात को समझे? तो आइए बड़े जोश के साथ में स्टार्ट करते हैं आपके साथ में business law का फर्स्ट चैप्टर, नाम है इसका offer. First question, sir offer किसे कहते हैं? मेरी बात समझिएगा, एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है।
मैं आपसे एक बात ये कहता हूं, इसको जरा समझने की आप कोशिश करेंगे कि मैं पढ़ाना चाहता हूं। मैं आपसे एक बात कहता हूं, मैंने आपसे कुछ कहा, मैंने अपनी विलिंगनेस आपको बताई, मैं क्या चाहता हूं, मैंने अपनी विश आपको बताई कि मैं पढ़ाना चाहता हूं। तो अपने विलिंगनेस किसी को बताना ऑफर नहीं होता है बच्चे, मेरी बात समझे, क्लियर है? हाँ, मैं पढ़ाना चाहता हूं, ये मेरी विलिंगनेस है, ये मेरी इच्छा है जो कि मैं आपसे कह रहा हूं। तो सिर्फ अपने विलिंगनेस को ही एक्सप्रेस कर देना ये ऑफर नहीं होता है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं, तो इसमें क्या हो गया, इसमें एक बात आ गई कि मैं जो अपने विलिंगनेस आपसे कह रहा हूं उसमें मैं आपका अप्रूवल भी चाह रहा हूं। मैं इस इंटेंशन से कह रहा हूं कि इस बात पर जो मेरी विलिंगनेस है इस पर आपका ऑफर भी, इस पर आपके जो है अप्रूवल भी आ जाए। क्लियर है? भले आप इसको अप्रूव करें या नहीं करें, आप डिनाई भी कर सकते हैं, या आपके ऊपर है, लेकिन किसी से अपने विलिंगनेस को कहना इस इंटेंशन से कि उस पर उसका अप्रूवल हो, तो अगर ये अप्रूवल के इंटेंशन से किसी से कोई बात कह रहे हो तो इसका मतलब है कि आप उसको ऑफर दे रहे हैं। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? एक और एग्जांपल लेते हैं। चलिए, आप कहते हैं कि मैं शादी करना चाहता हूं, आपने अपने विलिंगनेस को कह दिया, लेकिन इस पर कोई इंटेंशन नजर नहीं आ रही है कि आप उस पर सामने वाले पर्सन का जो है अप्रूवल भी चाह रहे हैं, लेकिन आप ऐसे कहते हैं विल यू मैरी मी, तो आप यहां पर भी अपने विलिंगनेस को किसी को एक्सप्रेस कर रहे हो, लेकिन आप इस इंटेंशन से कह रहे हो कि सामने वाला इस पर अप्रूवल करे, भले वो डिनाई कर दे वो एक अलग बात है, वो उसके ऊपर है, लेकिन आपने एक बात कही कि आप सामने वाले का इस पर अप्रूवल चाहते हैं, तो ये आपकी तरफ से क्या हो गया, आपकी तरफ से ये ऑफर हो गया। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? इस बात को समझ रहे हैं आप? पहले बताइए, कोई डाउट किसी स्टूडेंट को तो जरूर बोलेंगे। ये बात क्लियर है आपको? चलिए, ये बात क्लियर है, लेकिन इस बात, एक बात और आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। उस अभी मैं आऊंगा, डेफिनेशन को रीड करूंगा, बिल्कुल मैं ऑफर है, पहले मैं इसकी डेफिनेशन तो बता दूं पहले आपको क्या है। एक बात ऑफर, ऑफर के बारे में बात करूंगा मैं आज, एक्सेप्टेशन की बात मैं आज बिल्कुल भी नहीं करूंगा, मैं ऑफर की बात करूंगा। हाँ जी, तो लेकिन ऐसा नहीं है कि हमेशा किसी को अपनी विलिंगनेस किसी चीज को करने के लिए ही कहा जाए, कई बार है किसी चीज को ना करने की भी विलिंगनेस हो सकती है। मेरी बात समझे या नहीं समझे आप? क्लियर है जी? कोई काम नहीं करने के लिए भी विलिंगनेस हो सकती है। मान लीजिए एक एग्जांपल के लिए आप अपनी फ्रेंड को कहते हैं कि भाई आप उसके साथ में मत रहा करो, आप मेरे साथ में आप रहा करो, ठीक है। तो यहां पर आपने अपने विलिंगनेस को किसी से कहा, वो भी कुछ करने के लिए नहीं, कुछ ना करने के लिए कह रहे हो आप। अब्सटेन, ना करना, टू स्टॉप, रोकना, कि आप उसके साथ में मत रहा करो, आप मेरे साथ में रहा करो।
तो हमेशा ऑफर का मतलब ये नहीं है कि कुछ करने के लिए ही कहा जाए, कुछ चीजें रोकने के लिए भी अपनी विलिंगनेस को दिखाई जाती है और उस पर आप इस इंटेंशन से कहते हो कि सामने वाला उसके ऊपर अप्रूवल दे, ये भी एक ऑफर है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? अगर आप मेरे एग्जाम्पल्स को, मेरी बातों को समझ चुके हो तो डेफिनेशन भी आपके लिए कोई बहुत बड़ा चैलेंज नहीं है। सबसे पहले आप मेरी इस बात को समझिएगा। यहां पर विल यू मैरी मी, मैं अपनी बात, अपनी विलिंगनेस आपसे कह रहा हूं और आप जो है, मैं अपनी विलिंगनेस आपसे कह रहा हूं, लेकिन मात्र सिर्फ कह नहीं रहा, इस इंटेंशन से कह रहा हूं कि मैं इस पर आपका अप्रूवल चाहता हूं, इसलिए ये क्या हो जाएगा, इसलिए ये एक मेरी तरफ से आपको ऑफर हो जाएगा। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? मैं पढ़ाने के पर्सपेक्टिव से कह रहा हूं बच्चे, ऐसा नहीं है, ठीक है ना, इसका वास्तविकता से दूर दूर तक कोई भी संबंध नहीं है। हाँ जी, अब सामने देखेंगे इस चीज को, प्रपोजल, इसको ऑफर को प्रपोजल भी कहते हैं, दोनों एक ही वर्ड है। क्या कहता है अकॉर्डिंग टू सेक्शन 2A। अब देखिएगा, आप कहोगे सर सेक्शन 2A क्या है? बिल्कुल सर आपको लिखना पड़ेगा, ये प्रोविजन लिखना पड़ेगा। जनरली बच्चे एग्जाम्पल एग्जाम्पल लिख करके आ जाते हैं, उसके डेफिनेशन, उसका प्रोविजन वो छोड़ देते हैं। जी आपको मार्क्स प्रोविजन और उसके जो है डेफिनेशंस के मिलते हैं जो कि अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन है। क्लियर है जी? तो यहां पर आप सेक्शन 2A क्या, अब मैंने भी तो आपको स्टार्टिंग में कह दिया मैं आपको चैप्टर नंबर 1 पढ़ाने जा रहा हूं। तो कॉन्स्टिट्यूशंस के अंदर कौन सी चीज कहां पर लिखी है उसका एक प्रॉपर एड्रेस भी तो होता है, नहीं तो क्या अब आप, नहीं तो उसको तो आप ढूंढते रह जाएंगे कहां लिखा है कहां लिखा है। अब सारा पूरे कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ोगे आप उसको ढूंढने के लिए, नहीं। तो इसी तरीके से आप जैसे घर में किसी सामान को रखते हैं तो प्रॉपर उसका पता होता है, लाइब्रेरी में कोई बुक रखी रहती है तो उसका भी प्रॉपर एक एड्रेस होता है। तो कौन सी चीजों को बारे में कॉन्स्टिट्यूशन ने कहां पर क्या कहा है, कहां पर क्या कहा है, उसको एक्सप्रेस करने के लिए यहां पर सेक्शंस, क्लोज, ये सारी चीजें रहती हैं। तो यहां पर आइए चलिए, defines the proposal and offer क्या है, इसको हम डिफाइन करते हैं अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन। मेरी बात समझे? अब आप ये मत बोलिए सर किस बुक से, कौन सी बुक लें, किस बुक से पढ़े। भैया संविधान तो संविधान पढ़ रहे हैं ना, तो संविधान से ही पढ़ लो, सभी बुक किताबों में वहीं से लिया गया है। मेरी बात समझे नहीं समझे? बिल्कुल वहीं से लिया गया है, सेम मिलेगा आपको। एग्जाम्पल सबके अपने अपने होते हैं, अलग अलग होते हैं, वो एक अलग बात है। Defines the proposal offer when one person signifies to another. अब आप कहोगे सर ठीक है, एक पर्सन दूसरे पर्सन को, ये क्या है? सिग्निफाइज का मतलब क्या होता है? टू स्पीक, कुछ कहना। जब एक व्यक्ति किसी व्यक्ति से कहता है, क्या कहता है? हिज विलिंगनेस टू डू, अपनी इच्छा जाहिर करता है किसी से, कुछ कहता है। डू और टू ऑब्स्टेन, जरूरी नहीं कि कुछ करने के लिए बोले, कुछ चीजें स्टॉप करने के लिए भी कह सकता है। ऑब्स्टेन मतलब क्या होता है? To stop from doing anything, कुछ करने के लिए और कुछ चीजें रोकने के लिए भी कह सकता है। और उस पर इसकी इंटेंशन क्या हो? With a view to obtain the assent of other. Assent of other, assent का मतलब क्या होता है? अप्रूवल होता है। इस पॉइंट ऑफ व्यू से कहता है कि इस पर सामने वाले पर्सन का क्या आ जाए, इस सामने वाले पर्सन का जो है अप्रूवल भी आ जाए। तो जब आप अपने विलिंगनेस किसी से कहते हो कुछ करने के लिए या कुछ नहीं करने के लिए, इस इंटेंशन से कि इस पे सामने वाले का अप्रूवल आ जाए, इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम ऑफर कहेंगे। सच एक्ट और is said to make a proposal, इसे प्रपोजल या फिर आप कह सकते हैं ये ऑफर है। मेरी बात अच्छे से आपको समझ में आई या नहीं आई, आप ये बताइए जरा। किसी स्टूडेंट को अगर किसी भी तरीके का कोई डाउट है, कोई संदेह है, तो आप जरूर इस बारे में आप बात करेंगे। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद है आपको अच्छी चीजें समझ आ रही होंगी। मैंने कुछ इसके मीनिंग भी डाल दिए, signifies to speak, abstains to stop, assent, approval, clear है? तो ये कुछ बातें मैंने जो है आपको यहां पर बताई हैं। चलिए एनालाइज, चलिए हम डेफिनेशन जो भी मैंने आपको बताया है, मैंने काफी एनालाइज ऑलरेडी कर दिया है, बट फिर से मैं एनालाइज को कर देता हूं। For a valid offer the party must express the willingness to do. भैया एक वैलिड ऑफर के लिए जरूरी है कि एक पार्टी अपने विलिंगनेस को एक्सप्रेस करे, टू do और not to do something. However expression of willingness does not constitution an offer. Clear है? मेरी बात समझे या नहीं समझे? चलिए एग्जांपल लेते हैं। For example, where A tells B that he desired to marry by the end of the 2013. A ने बी को कहा कि मैं 2013 के अंत में मैं शादी कर लेना चाहता हूं, तो ये कोई ऑफर नहीं है। अपनी विलिंगनेस को भले वो स्पीक कर रहा है, वो बोल रहा है, बट उसमें कोई ऐसी इंटेंशन नजर नहीं आ रही है कि सामने वाले का वो आपस में अप्रूवल चाहता है। मेरी बात समझे समझे? क्लियर है? आप किसी दोस्त से कहते हो यार कुछ खाने का मन कर रहा है यार, तो आप कोई उसको ऑफर नहीं दे रहे हो। मेरी बात समझे नहीं समझे? क्लियर है कि यार मेरा कुछ खाने का मन कर रहा है, मेरा समोसा खाने का मन कर रहा है, तो आप उसको ऑफर नहीं कर रहे हैं। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? अगर आप उसे कहते हैं समोसे खाओगे, तो यहां पर आपका ऑफर है। क्यों? क्योंकि आपने यहां पर अपनी विलिंगनेस उसको बताई और उस पर आप जो है, लेकिन ऐसी विलिंगनेस बहुत विलुप्त है, बहुत रेयर है, आजकल के युग में ऐसी विलिंगनेस पाई नहीं जाती है। आप अपने दोस्त से बोलो समोसे खाओगे, ये बहुत ही विलुप्त हो चुकी है। डायनासोर बहुत पहले विलुप्त हुआ था और इस तरीके की बातें आज के दौर में विलुप्त हुई हैं। तो हाँ जी, तो A tells B that he desire to marry by the end of the 2013, it does not constitution an offer. ये एक ऑफर नहीं है। क्लियर है? But the constitution a valid offer it must be made to obtain the assent, उसमें एक्सेप्टेशन होनी चाहिए, मतलब ऐसे एक्सपेक्टेशन उसको कहना चाहिए of the other. Thus in the above example A further add will you marry me, will you marry me, इसमें अपनी विलिंगनेस को ये स्पीक कर रहा है और साथ में ये इंटेंशन में नजर आ रहा है कि इसमें उसका वो अप्रूवल चाहता है। It will be an offer as this statement is made with a view of the obtain the acceptation of B. Clear है जी? ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई? कोई डाउट? क्लियर है? चलिए अब आगे देखें आप, where A tells B, where A tells B और सिर्फ ऑफर का मतलब कुछ करने की ही बात नहीं होती है, सामने वाले को किसी चीज से रोकने की भी बात होती है। मैं उसी बात को फिर से घुमा करके वही बात कह रहा हूं। Where A tells B not to sell your house to C, A B को कहता है कि भैया आप बी अपने घर को सी को मत बेचो क्योंकि मैं इसको खरीदना चाहता हूं। तो कुछ काम करने से रोकने के लिए बात किया जा रहा है और उस पर उसका अप्रूवल भी वो चाह रहा है। तो इस चीज को हम क्या कहेंगे, इस चीज को हम जो है ऑफर के अंदर कंसीडर करेंगे। क्लियर है जी, ये बात समझ में आपको आई, कोई डाउट? चलिए अब आप proposal letter to sell a house to B for rate 50 lakh rupees by word. अब देखिए प्रपोजल या फिर आप कह दें ऑफर, दोनों एक ही बात है, लेकिन वो दो तरीके के होते हैं, बाय वर्ड्स बाय कंडक्ट। अब आप कहेंगे बाय वर्ड्स क्या होता है, मैंने आपको बोला will you marry me by words, ये आपका हो गया। मैंने लिख के भी दूंगा तो ये भी बाय वर्ड्स हो गया, लेकिन कुछ चीजें जो हैं वो बोली नहीं जाती हैं, बाय कंडक्ट होते हैं, वो ऑफर होती है बाय कंडक्ट। मेरी बात समझे, क्लियर है? अब कैसे होती है बाय कंडक्ट, जरा समझिएगा, एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे ये बस स्टैंड पर बस स्टॉप हुई और दरवाजा इसका खुल गया, क्या मतलब है इसका? जहां पर आपको जाना है उसके लिए आपको कह रहा है कि आप जो है आइए बैठिए और अपनी जर्नी को एंजॉय कीजिए। क्लियर है जी? अब ड्राइवर उतर करके यहां पर ये नहीं बोलेगा क्या आप इस जगह पर जाएंगे, ऐसा नहीं बोलेगा, चुपचाप से बैठा रहेगा, बट डोर ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके के ऑफर को हम क्या बोलते हैं, बाय कंडक्ट। ये भी एक ऑफर है बाय कंडक्ट। मेरी बात समझे या नहीं समझे? ठीक है, क्लियर है। अब आगे देखें इस चीज को, टाइप्स ऑफ ऑफर, ऑफर के कितने टाइप्स होते हैं। तो टाइप्स ऑफ ऑफर में फर्स्ट आपका क्या है, जनरल ऑफर। जनरल ऑफर क्या है, जैसे मैं आपसे एक एग्जांपल लेता हूं, मैं आपसे कहता हूं कि मैंने business law का एक पेड कोर्स को लॉन्च कर दिया है, ठीक है, और आप में जो भी इंटरेस्टेड हैं इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, चाहे वो जिनका एग्जाम्स है उस पर्सपेक्टिव से, चाहे जो नॉलेज के पर्सपेक्टिव से, जिसको भी ज्वाइन करना है आप सब वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये मैंने सभी को दे दिया, कोई भी इसको एक्सेप्ट करे कर सकता है। क्लियर है? तो ये क्या हो गया, जनरल ऑफर हो गया, सबके लिए हो गया। एक होता है स्पेसिफिक ऑफर। स्पेसिफिक ऑफर क्या होता है, मैं अगर ये कहूं कि मैं सिर्फ गरीब बच्चों को ही पढ़ाऊंगा, तो पॉपुलेशन में से मैंने स्पेसिफिक पॉपुलेशन को, एक कैटेगरी को मैंने सेलेक्ट कर लिया, तो इस चीज को हम क्या बोलते हैं, इस चीज को हम बोलते हैं स्पेसिफिक ऑफर कहेंगे हम। क्लियर है? मेरी बात समझे या नहीं समझे, कोई डाउट? तो specific offer is made to specific person and can be expected by the identified person only. किसी एक को कह सकता है। क्लियर है ना? मेरी बात समझे या नहीं समझे आप? ये चीजें आपको क्लियर हो रहा है? अगर मैं बोलूं कि मैं, अ, अपना जो है स्मार्ट बोर्ड जो है मैं एक टीचर को बेचना चाह रहा हूं, टीचर मैंने स्पेसिफिक डाल दिया, टीचर ही होना चाहिए। तो ये क्या है, ये भी आपके स्पेसिफिक ऑफर है। मैं बोलूं मैं अपना स्मार्ट बोर्ड बेचना चाह रहा हूं, तो सबके लिए है ये, मैंने अपना कोर्स लॉन्च कर दिया, सबके लिए कर दिया, ये जनरल ऑफर है। हाँ जी, क्रॉस ऑफर, आपका क्रॉस ऑफर क्या होता है? मान लीजिए कि हमारी तरफ से एक टेक्स्ट मैसेज आपके पास में गया हमारे कोर्स से रिलेटेड, प्रोडक्ट से रिलेटेड, बट आपने उस टेक्स्ट मैसेज को नहीं देखा, बट मेरी तरफ से तो एक मैसेज गया, बाय वर्ड गया, टेक्स्ट मैसेज गया है, उस पर मैंने अपनी विलिंगनेस भी दिखाई है और उसमें मैंने इस इंटेंशन से आपको भेजा है कि आप उसको जो है बाय करें, आपका अप्रूवल मैं उस पर चाहता हूं, तो मेरी तरफ से तो वो ऑफर हो गया अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन, ठीक है। पर आपने उसको देखा नहीं, तो इस तरीके से उस ऑफर की इग्नोरेंस हो गई है। और आपने मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करा कि सर मेरे एग्जाम्स आ रहे हैं तो मैं आपका कोर्स जो है वो लेना चाहता हूं, तो आपने भी अपने विलिंगनेस को एक्सप्रेस कर दिया बाय वर्ड और इस पर आप मेरा अप्रूवल चाह रहे हैं, तो आपकी तरफ से भी क्या आ गया, ऑफर आ गया। दोनों की तरफ से मैंने भी ऑफर भेजा, आपने भी ऑफर भेजा, और हम इग्नोरेंस है, मेरे ऑफर को आपके ऑफर, मेरे ऑफर को आपने इग्नोर किया कि आप देख नहीं पाए, और आपके ऑफर को मैंने इग्नोर किया, तो इग्नोरेंस के बिहाफ पर दोनों दूसरे को अगर ऑफर देते हैं इसको हम बोलते हैं क्रॉस ऑफर। मेरी बात समझे या नहीं समझे? When two parties exchange identical offers but in the ignorance of each other's offer, such offers are called cross offer. मेरी बात समझे भैया या नहीं समझे? क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? चलिए आगे हम यहां पर पढ़ेंगे काउंटर ऑफर। अब देखिए एग्जाम्पल में, अ, जैसे कि mister A mail to mister B for selling his car at the rate 1 lakh rupees. At the same time mister B also mailed to mister A to purchase the car of mister A for the same amount. Neither for B received the mail of Mr. A nor did Mr. B received the mail of Mr. A before the sending their respective letters, known as ignorance. ठीक है ना? Now this will be the considered as a cross offer. मेरी बात समझे? क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, क्रॉस ऑफर में मैंने आपको अपना कोर्स बेचने के लिए एक टेक्स्ट मैसेज किया था, आपने भी मेरा कोर्स खरीदने के लिए व्हाट्सएप मैसेज किया हुआ है, इग्नोरेंस है, आपने मेरे ऑफर को नहीं देखा, मैंने आपका ऑफर को नहीं देखा, पर इसका मतलब ये नहीं कि मैंने आपको टेक्स्ट मैसेज भेजा तो आपकी तरफ से जो आपने इसको एक्सेप्ट कर लिया, एक्सेप्टेशन इसमें नहीं माना जाएगा, ये क्रॉस ऑफर ही रहेगा। आप भी मुझे ऑफर कर रहे हैं और मैंने भी आपको ऑफर किया है। चलिए, आ, हम अब नेक्स्ट पढ़ेंगे काउंटर ऑफर। काउंटर ऑफर क्या होता है? मैं आपको एक मैसेज करता हूं और मैं आपसे ये कहता हूं, व्हाट्सएप पे मैसेज करता हूं कि मेरा कोर्स है ट्रिपल नाइन का है। आप उस समय रिप्लाई करते हैं और मैंने ऑफर दिया है, मैं आपको बाय वर्ड आपको अपने विलिंगनेस को एक्सप्रेस कर रहा हूं और इस इंटेंशन से कर रहा हूं कि इस पर आपका अप्रूवल आ जाए। ठीक है, मेरी तरफ से ऑफर है। आप मुझे कहते हो कि सात सौ रुपये में क्या आप, आप अपना ये पेड कोर्स मुझे देंगे? तो इसका मतलब ये नहीं कि आपने आपके एक्सपेंडिचर आ गया, आपने इस पर एक्सेप्ट कर लिया, ऐसा नहीं है। आप भी अपने विलिंगनेस को मुझे एक्सप्रेस कर रहे हो और इस इंटेंशन से कि इस पर मेरा अप्रूवल हो जाए, तो हम दोनों का ऑफर है। लेकिन आपका जो ऑफर है उसको काउंटर ऑफर बोलेंगे। मेरी बात समझे? जो आप मुझे सात सौ की बात कर रहे हो ना, ये आपका काउंटर ऑफर है। क्लियर है जी? मेरी बात समझे? बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है? ठीक है। When the person whom the offer is made makes the qualified conditional, जब एक पर्सन जो है ऑफर को एक कंडीशंस के साथ में एक्सेप्टेशन ऑफ द ऑफर, एक कंडीशन के साथ एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है, मतलब एक कंडीशंस डाल करके वो ऑफर दे रहा है, he said to have made a counter offer. मेरी बात समझे या नहीं समझे बताइए जरा। किसी स्टूडेंट को किसी भी तरह का कोई डाउट है तो प्लीज आप पूछेंगे इस चीज को। क्लियर है जी? तो आज हमने ऑफर के बारे में यहां तक पढ़ा। रूल्स टू ऑफर हम पढ़ेंगे कि ऑफर देने के क्या कुछ नियम होते हैं, क्या रूल्स होते हैं, उस रूल्स को भी हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। और इस तरीके से हम जो है इस चीज को हम वाइंड अप कर लेंगे ऑफर को नेक्स्ट क्लास में। फिर हम एक्सेप्टेशन के बारे में हम अगली क्लासेस को स्टार्ट करेंगे, फिर केस स्टडी है उस पर भी देखेंगे, उस पर भी बात करेंगे। तो इसी तरीके से आप जुड़े रहें। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच। आज की क्लासेस आपको कैसी लगी इसका आप जरूर फीडबैक दें। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच। और आप कमेंट पे जरूर लिखें और हमारी टीम के कॉन्टैक्ट नंबर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर मिलते हैं, डिस्क्रिप्शन पर सारे लिंक मिलते हैं, आप जाइए और सबसे सस्ता कोर्स आपके पास में जो पूरे यूट्यूब की दुनिया में सबसे सस्ता कोर्स लॉ का है या फिर अदर सब्जेक्ट का है, आप उसको आप बाय कर सकते हैं। ठीक है, थैंक यू जी, थैंक यू सो मच।